नमस्ते आप सभी मित्रों का स्वागत है आज मेरे साथ है योग सिक्षी का नियता आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ स्वास के बारे में हम में से अधिकतर लोग स्वास गलत तरी से लेते हैं ब्रीथिंग जो है हमारी गलत तरी से है उस गलत तरीके से ब्रीथिंग लेने कारण हमको मानशिक और शारिदिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो आज मैं नियता के माध्यम से बताऊंगा कैसे आप अपनी स्वासों को सही तरीके से ले सकते हैं और अगर आप स्वास लेना सही तरीके से सीख जाएं तो आपके जीवन में बहुत ज़्यादा करांती होगी और आप बहुत ज़्यादा उस चीजों का लाव उठा पाएंगे, आप बहुत ज़्यादा गहरे ध्यान में जा पाएंगे, आपका सरीर स्वस्थ हो पाएगा, आपका मानसिक स्वास अच्छा हो पाएगा तो इस वीडियो को ध्यान से समझिए, सुनिए और जो प्रयोग के बारे मैं बताने जा रहा हूं उसको आप करिए कम से कम एक हटा उसका प्रयोग कीजिए तो आपका पूरा ब्रीथिंग जो है आपका स्वांस वो अच्छे से हो पाएगा अच्छे से उसका यूज कर पाएंगे हम मेंसे अधिकतर लोग स्वास को जो है छाती से लेते हैं अगर हम lungs को देखें, lungs के तीन हिस्से हैं एक upper lungs, उपर का, एक middle का part और एक नीचे का part और हम मेंसे अधिकतर लोग जो स्वास लेते हैं यह जाती से लेते हैं तो हमारी जितनी स्वास है हमारी वो हमारी केवल चाती तक रह जाती है वो नीचे तक हमारे जो lower parts है जो lungs के वहां तक नहीं जा पाती है और अगर आप देखेंगे सरीर को तो gravity के कारण जो गुरुत्वा करशन होता है उसके कारण body का अधिकान से blood नीचे की तरफ रहता है हमा ब्लड को उतनी oxygen blood को नहीं मिल पाती है और जो heart है हमारा वो उस oxygen को हमारे शरीर में नहीं पहुचा पाता है उतने अच्छी तरह के से पहुचाता है पर उसकी जो quality है उसकी जो quantity है बहुत कम होती है बर हम जब हम गहरी स्वास लेंगे गहरी स्वास का प्रयोग करेंगे तो ह हमारे जो नीचे के लंग्स हैं वो भी काम करेंगे और हमारी oxygen पूरी तरह से हमारे पूरे शरीर में जाएगी तो उससे हमारा मानसिक स्वास सच्छा होगा उससे हमारा साररिक स्वास सच्छा होगा तो इस प्रयोग को कैसे करना है तो मैं आपको बताता हूं उसके लिए हम लेट जाएंगे अराम से नेता जी लेट जाएंगे अराम से लेटना है लेटने के बाद कोई आप हैवी बुक का यूज कर सकते हैं कोई आपके पास कुसन है या पेलो है थोड़ा सा हैवी होना चाहिए बारी होना चाहिए उसको हम पेट में रखेंगे पेट में उपर की तर करना है आपको पस चुप चाप इस जो बुक है उसको देखना है तो जो आप लेट करके इसका प्रयोग करेंगे लेट करके पस आपको महसूस करना है जो बुक है या पिलो है या कुशन है उसको उसके भार को महसूस करना है और महसूस करना है हमारे जो ब्रीथिंग है वो हमा ओपर हो सके फिर नीचे की तरफ स्वास को छोड़ते हुए को नीचे की तरफ गहरी और लंबी स्वांस रहेगी इस में कि हमारा पूरा आपर के पर इस एरिया पर हमारे साइट पर साइट पर होती है इंटर कोस्टल मसल बोलते हैं और मिडिल में जहाँ पर हमारी thoracic cavity और हमारी जो abdominal cavity का हिस्सा है उसको बोलते हैं diaphragm यहाँ पर एक diaphragm होता है तो diaphragm जब push होगा नीचे की तरफ हमारा पेट फूलेगा तो हमारी breathing abdomen से होगी और deep होगी देखिए किस तरह से पेट उठ रहा है और नीचे की तरफ जा रहा है तो गहरी और लंबी स्वास यहाँ पर हो रही है और अपने आप ही जो lungs का कार है वो अपने आप ही बढ़ गया है तो आप देखेंगे side की जो ribs हैं वो भी fell रही है उनको फैलाने का प्रयास करेंगे तो side क का abdomen है उसको फैलाने का expand करने का प्रयास करेंगे बहुत बढ़िया और केवल abdomen तक नहीं केवल पेट तक नहीं नीचे के हिस्से में हमारे जो pelvic floor है वहां तक स्वास जाएगी हमारी lower back में स्वास जाएगी पूरा स्वास गहरा और लंबा है बहुत अच्छा अती उत्तम गहर लंबा पूरा हमारे पेट पर पूरा ध्यान उसको expand करना है गुबारी की तरह इमेजिन करना है जिसे गुबारा फूलता है और फिर सिकुडता है वैसे ही हमारा पेट फूल रहा है हमारे पूरे लंग्स में oxygen जा रही है और जब हम स्वास छोड़ रहे हैं तो लंग्स पू expand हो रहा है और स्वास छोड़ते हुए contract हो रहा है तो आप एक छोटे बच्चे को अगर देखेंगे चोटा जो बेबी होता है around one year का तो उसको देखना अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसका हमेशा पेट इसी तरह से फूलता है और शिकुडता है तो वह natural अवस्ता है ह स्वास को लेने की पर जैसे जैसे बड़े होने लगते हैं हम चाती से हम स्वास लेने लगते हैं हम सूचते हैं कि चाती स्वास लेंगे तो हम को जदा अच्छा होगा हम जदा अच्छे तरह से हम उपने शरीर को दिखा पाएंगे लोगों के सामने पर यह गलत तरीका है ज से कम आप इस तरीके को साथ दिन कीजिए अपने पेट पर बुक को रख करके कुछ साथ दिन तक कम से कम 10 मिनट से 15 मिनट आप इसका प्रयोग कीजिए और फिर आपको उसका जो लाग मिलेगा वो आप बताईए मुझ को कैसा आपको महसूस हुआ है उसके बात में तो बहुत ही simple जो परिक्रिया है वो यह है स्वास को लेना है और छोड़ना है तो अगर आप कोई भी practice करते हैं सारी practice को बंद कीजिए कोई भी ध्यान करते हैं कोई भी प्रयाणायाम करते हैं पहले अपनी breath पर breath प्रान जिसको life बोलते ह जिसके बिना जिन्दगी चल ही नहीं सकती है पहले उसको सही तरह इसे के लेना सीखिए और जब आपको लेना आएगा तो अपने आप ही आपको दुसरे दुसरे जो योगा भ्यास करेंगे प्रणायाम करेंगे उसमें बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी आपको तो यह था हमारा एब्डमन से ब्रीफिंग करेंट वे से कैसे ब्रीफिंग करनी है इसके बारे में यह पूरी चर्चा थी आप धीरे से वापस आ सकते हैं नियता जी थोड़ा से बताईएगा आप कैसा महसूस हुआ आपको इसके बाद बहुत ही आराम दाया थी बहुत ही रिलाक्सिंग और हलकी हलकी नीन सी बहुत ही अच्छा लगा करने के बार और आपकी ब्रीफिंग कैसी थी गहरी और लंबी थी जो जब बुक पेट में आ गया तब उस टाइम पर बहुत ज़ादा मेरा ध्यान चले गया पेट की तरफ और जब वो गया तो मुझे ऐसा लगने लगा है कि जादा अच्छे से मैं कर पारी हूँ वो चीज को तो बुक एक तरीकी का माध्याम बन चुका था मेरे लिए तो ये था छोटा सा प्रियोग आप इस प्रियोग को जरूर जरूर कीजी और अपने स्वास जिन्दगी को अपने अच्छी तरह से उसको अच्छी तरह से एक अच्छी तरह से जीए तो मिलते हैं अगली वीडियो में आप सभी का धन्यवाद देखते रहिए हमको धन्यवाद आप सभी का